सभी दर्शक किसान भाइयों को नमस्कार। मैं हूं इंद्रमणि, मैं उत्तर प्रदेश के आजमगढ़ जनपद का एक किसान हूं। मैंने मन बना लिया था कि मैं moong ki kheti नहीं करूंगा। इसी बीच हमारे एक मित्र मिले जिन्होंने
किसान भाइयों नमस्कार, मैं हूं आपका किसान दोस्त विजय मौर्य और आप लोग देख रहे हैं यूट्यूब चैनल No1kheti baadi। किसान भाई, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं स्टार एग्री सीड कंपनी की स्टार 444 moong variety के बारे में। अभी फरवरी महीने से ज़्यादातर एरियाज में मूंग की बुआई शुरू हो जाएगी। काफ़ी सारे किसान भाई मूंग की बुआई फरवरी मार्च महीने में करते हैं, तो बहुत से किसान भाई जो है बारिश के मौसम में यानी जून व जुलाई महीने में मूंग की बुआई करते हैं। लेकिन दोनों मौसम में कभी भी आप मूंग की बुआई करना चाहते हैं तो मेरे हिसाब से आप लोगों को स्टार एग्री सीड कंपनी की स्टार 444 वैरायटी को ही लगाना चाहिए। अभी ये वैरायटी क्यों लगानी चाहिए, इस वैरायटी में क्या विशेषता है, ये भी आज की इस वीडियो में हम आप लोगों को बताने वाले हैं। साथ ही वीडियो के अंत में हम आप लोगों को कुछ किसान भाइयों से भी मिलाने वाले हैं जिन्होंने बीते साल इस वैरायटी को लगाया था। तो जो भी किसान भाई इस चैनल पे नए हैं या अभी तक जिन किसान भाइयों ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करके बेल वाले आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर लें, ताकि आप लोगों को ऐसे ही Kheti Baadi से संबंधित सही सटीक और व्यवहारिक जानकारियां समय समय पे मिलती रहे। आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
किसान भाई, स्टार एग्री सीड कंपनी के स्टार 444 मूंग की वैरायटी की तो बहुत सी विशेषताएं हैं, लेकिन तीन विशेषताएं ऐसी हैं जिससे ज़्यादातर मूंग की खेती करने वाले किसान भाइयों की यह नंबर वन पसंद बन गई है। वह तीन प्रमुख विशेषताएं कुछ इस प्रकार हैं। पहला, इस वैरायटी के द्वारा लगाई गई मूंग की फसल में जो है पीला मोजक रोग का अटैक बिल्कुल भी नहीं होता है, क्योंकि यह वैरायटी पीला मोजक रोग के प्रति रोग प्रतिरोधी है। काफ़ी सारे किसान भाई बीते कुछ सालों में मूंग की खेती को करना ही धीरे-धीरे छोड़ रहे थे, क्योंकि मूंग की फसल में ज़्यादातर पीला मोजक रोग लगने का खतरा बना रहता है और इसके अटैक से मूंग की फसल की जो पत्तियां होती हैं वह पीली पड़ जाती हैं, जिससे मूंग के पौधे का काफ़ी अच्छी तरीके से ग्रोथ नहीं हो पाता है और उत्पादन क्षमता काफ़ी ज़्यादा प्रभावित देखने को मिलता है। लेकिन किसान भाई, यदि आप लोग स्टार एग्री सीड कंपनी की स्टार 444 मूंग की वैरायटी को लगाते हैं तो आप लोगों को मूंग की फसल में पीला मोजक रोग लगने का खतरा बिल्कुल भी नहीं रहेगा। इस वैरायटी की दूसरी विशेषता यह है कि स्टार एग्री सीड कंपनी की स्टार 444 मूंग की वैरायटी को मार्केट से लाने के बाद आप लोगों को घर पे बीज को शोधित करने की कोई आवश्यकता नहीं होती है, क्योंकि कंपनी स्वयं जो है इस बीज को अच्छे दवा से शोधित करके तभी जाके जो है वह पैकिंग करती है। यानी आप लोग इस वैरायटी को मार्केट से सीधा लाने के बाद डायरेक्ट अपने खेत में बुआई कर सकते हैं, जिससे बीज का अच्छे से जर्मिनेशन होने के साथ-साथ शुरुआती दिनों में पौधे का काफ़ी अच्छी तरीके से ग्रोथ होता है। यानी आप लोगों को मूंग की फसल में जो शुरुआती दिनों में जड़ संबंधित या अन्य कोई समस्या देखने को मिलती है, यदि आप लोग इस वैरायटी को लगाते हैं तो आप लोगों को इस वैरायटी में कोई भी समस्या देखने को नहीं मिलती है। किसान भाई, इस वैरायटी की तीसरी प्रमुख विशेषता यह है कि इस वैरायटी के द्वारा लगाई गई मूंग की फसल में शुरुआती दिनों में ही, यानी पौधा जब छोटा होता है तभी से ही इनमें अधिक मात्रा में टहनियों का फुटाव होता है और उन टहनियों में अधिक मात्रा में गुच्छों में फूल व फलियां लगती हैं और सभी फलियां एक ही बार में सेट हो जाती हैं और प्रति फलियों में जो है 15 से 16 मीडियम साइज के दाने होते हैं, जो फलियां पकने के बाद भी जल्दी चिटकती नहीं है, जिससे फसल की हार्वेस्टिंग एक ही समय पर और एक ही बार में हो जाती है। और यही कारण है कि इस वैरायटी को लगाकर आप प्रति एकड़ जो है 8 से 9 कुंटल उत्पादन बड़े ही आसानी से ले सकते हैं। किसान भाई, ये थी स्टार एग्री सीड कंपनी की स्टार 444 मूंग की वैरायटी की कुछ प्रमुख विशेषताएं। आइए जानते हैं अब उन किसान भाइयों की राय जो पिछले कुछ वर्षों से इस वैरायटी को लगाते आ रहे हैं।
सभी दर्शक किसान भाइयों को नमस्कार। मैं हूं इंद्रमणि, मैं उत्तर प्रदेश के आजमगढ़ जनपद का एक किसान हूं और मैं विगत कई वर्षों से मूंग की खेती करता चला आ रहा हूं और moong ki kheti में लगने वाले पीला रोग मोज़ेक रोग की वजह से मैं अच्छा उत्पादन नहीं ले पा रहा था और मैं पूरी तरह से निराश हो गया था और मैं, मैंने मन बना लिया था कि मैं मूंग की खेती नहीं करूंगा। इसी बीच हमारे एक मित्र मिले जिन्होंने स्टार 444 वैरायटी के बारे में हमें बताया और उसकी सबसे ख़ास बात जो है कि इसमें पीला मोज़ेक रोग नहीं लगता और इसमें किसी भी प्रकार का रोग नहीं लगता है। तो मुझे, मैं पिछली वर्ष जो है इस फसल को लगाया था और मुझे अच्छा उत्पादन हुआ और मैं सभी किसान भाइयों से कहना चाहता हूं कि इस वैरायटी का चयन करके आप फसल अच्छे, अच्छा उत्पादन ले सकते हैं। इस मौके पर मैं इतना कहूँगा।
मेरा नाम फेंकू है। स्टार 444 मूंग की बुआई करता हूँ। है, इसमें बढ़िया फसल होती है, कोई बीमारी नहीं लगती।
जैसा कि किसान भाई आप लोगों ने वीडियो में देखा कि इन किसान भाइयों ने बीते कुछ सालों में स्टार एग्री सीड कंपनी की स्टार 444 मूंग की वैरायटी को लगाया था और इस वैरायटी के साथ इनका अच्छा खासा अनुभव रहा है। तो मेरे हिसाब से यदि आप लोग अभी तक कोई अन्य वैरायटी को लगाते आ रहे हैं और उस वैरायटी से कुछ मन चाहा आप लोगों को रिजल्ट देखने को नहीं मिल रहा है, तो मेरे हिसाब से आप लोगों को इस वैरायटी को एक बार ज़रूर ट्राई करना चाहिए। यदि आप लोगों को इस वैरायटी को लेकर अभी भी मन में कोई डाउट्स है तो स्क्रीन पे दिख रहे कस्टमर केयर के नंबर पे कॉल कर सकते हैं और अपने डाउट्स को क्लियर कर सकते हैं। और यदि आपके एरिया में स्थित बीज की दुकान पर यह वैरायटी आसानी से उपलब्ध नहीं हो पा रही है तो आप लोग इसी नंबर पे कॉल करके आसानी से घर बैठे इस वैरायटी को मंगा सकते हैं। किसान भाई, उम्मीद करते हैं वीडियो में दी गई जानकारी आप लोगों को अच्छी लगी होगी। यदि अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ऐसे ही Kheti Baadi से संबंधित सही व सटीक जानकारी आप लोगों के लिए समय-समय पर लेके आता रहता हूँ। किसान भाई, आज की वीडियो में बस यहीं तक, फिर मिलते हैं किसी एक नए वीडियो में नए जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय जवान जय किसान।